अब यह देखना है कि पानी के मुकाबले यह अपने दुगने दावो पर खरा उतरता है अब देखते हैं कि क्या ग्रीन प्लाटिनम वाटर प्रूफ में भी दुगना बेतर है अगर ग्रीन प्लाटिनम का हम दुगने का क्लीम कर रहे हैं तो इसका मतलब ग्रीन प्लाटिनम को 144 तक उबलते पानी का टेस्ट का सामना करना पड़ेगा तो आएए देखते हैं क्या होता है जब हम ग्रीन प्लाटिनम के एक टुकड़ा उबलते पानी में डालते हैं चलिए अब देखते हैं कि ग्रीन प्लाटिनम अपने दुबने वाटर रेजटेंट दावे पर खड़ा उतरता है या नहीं 144 घंटे हो चुके हैं अपनी बॉलिंग वाटर टेस्ट को जैसे कि हम देख पा रहे हैं कोई भी लेयर ग्रीन प्लाटिनम का नहीं खुला है जो यह दर्शाता है कि यह डबल बॉलिंग वाटर प्रूफ है